So recently China ने अपनी इकोनॉमी के दरवाजे bangladesh के लिए कुछ और ओपन कर दिए हैं और ये कहा है कि जो हज़ारों बांग्लादेशी प्रोडक्ट्स हैं उन पर china 97% कम टैरिफ लगाएगा। ये एक बहुत ही बड़ा बूस्ट है for the Bangladeshi economy. Now Indian perspective से आप अगर देखिए तो ऑलरेडी china के साथ रिलेशंस ख़राब हो चुके हैं। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं बॉयकॉट china की, चाइनीज़ गुड्स पर टैरिफ की बात चल रही है और इसके बीच में हमने ये भी देखा है रिसेंटली कि नेपाल किस तरीके से china के इन्फ्लुएंस में आ गया और उन्होंने बहुत से स्टेप्स लिए अगेंस्ट India. सो इस टाइम जब न्यूज़ आती है कि china अब अचानक से bangladesh को अट्रैक्ट कर रहा है, bangladesh को वू कर रहा है, तो इससे ऑब्वियसली India में कंसर्न्स आएंगे। सो इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या India को कंसर्न होना चाहिए china के इस मूव को लेकर, china ने यहाँ पर किया क्या है, क्या India भी ऐसा कर सकता है। बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin, go to Google Play Store, download the StudyIQ education app. यहाँ पे आप हमारा flagship UPSC course purchase कर सकते हैं that will help you prepare for mains and prelims. So download the StudyIQ education app today. So recently हुआ क्या है, बहुत ही सिंपल शब्दों में मैं आपको अगर बताऊं, china ने अपनी इकोनॉमी का ज़्यादा एक्सेस है प्रोवाइड कर दिया है bangladesh को और ये कहा है कि 5000 से भी ऊपर जो बांग्लादेशी प्रोडक्ट्स हैं इन पर 97% ये कम टैरिफ लगाएंगे। मतलब कि बांग्लादेशी गुड्स बहुत ही सस्ते दामों पे चाइनीज़ मार्केट में अवेलेबल होंगे और इससे बांग्लादेशी जो एक्सपोर्टर्स हैं इनको ऑब्वियसली बेनिफिट होने वाला है। इस अनाउंसमेंट के बाद टोटल जो प्रोडक्ट्स की लिस्ट है जो bangladesh एक्सपोर्ट कर सकता है to China with minimal tariff, वो अब पहुंच चुकी है 8250 के भी ऊपर, क्योंकि इस अनाउंसमेंट से पहले करीब 3000 के आसपास बांग्लादेशी गुड्स को एक्सेस मिलता था to the Chinese market with 97% less tariff. और बाय the way मैं आपको ये बता दूं कि bangladesh है कहां पर। bangladesh यहाँ पे आप देखेंगे India के ईस्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है और bangladesh की कोई भी लैंड बॉर्डर नहीं है विद china. bangladesh की आबादी है करीब 16 करोड़ 50 लाख के आसपास। और अगर हम बात करें bangladesh china ट्रेड की, तो total trade volume according to 2019 data है 18 बिलियन की। दोनों कंट्रीज ये मान के चल रही हैं कि 2021-22 तक इनका टोटल ट्रेड 22 बिलियन डॉलर के भी ऊपर होगा। ना एक बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव बात bangladesh china ट्रेड के बारे में ये है कि जब ये दो देश ट्रेड करते हैं तो china को ज़रा फ़ायदा होता है कंपेयर टू bangladesh. Bangladesh China से खरीदता है goods worth almost 14 to 15 billion dollars, whereas जो bangladesh का एक्सपोर्ट है टू china वो लिमिटेड है to around 2 to 3 billion US dollars. इसको आप अगर कंपेयर करो India bangladesh ट्रेड से, जो रफली आज के समय है अराउंड 10 बिलियन डॉलर्स, और उसमें भी बाय the way bangladesh को हैवी ट्रेड डेफिसिट फेस करना पड़ता है। India bangladesh ट्रेड में भी bangladesh $8 बिलियन का ट्रेड डेफिसिट फेस करता है। तो ऐसे टाइम में china ने क्या किया है कि bangladesh को ये मौका दिया है कि ट्रेड डेफिसिट कुछ हद तक ये कम कर दे और china को भी ये ज़्यादा एक्सपोर्ट करे। ना ऐसा नहीं है कि china ने सडनली ये डिसीजन ले लिया है जब से galwan valley में फेस ऑफ हुआ, नहीं। ये जो निर्णय है china ने इसके बारे में बताया था काफ़ी टाइम पहले ड्यूरिंग एशियन अफ्रीकन कॉन्फ्रेंस। उस वक्त शी जिनपिंग ने यह कहा था कि बहुत सारी कंट्रीज़ जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ की कैटेगरी में आती है, LDC countries, उनके लिए ये चाइनीज़ मार्केट का एक्सेस ओपन करेंगे और उनको 97% कम टैरिफ में अपनी मार्केट में सामान बेचने की अनुमति देंगे। तो जो अनाउंसमेंट की गई थी उसी के हिसाब से ये निर्णय लिया गया है, ये एक सडन डिसीजन नहीं है। और china ने यहाँ पर जो ज़्यादा एक्सेस दिया है bangladesh को अपनी इकोनॉमी का, ये दिया है APTA के अंडर। ये है एशिया पैसिफिक ट्रेड एग्रीमेंट। इसको एक टाइम पे लोग बैंकॉक एग्रीमेंट भी कहते थे। बहुत ही फेमस एक ट्रेड पैक्ट है इन एशिया। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इसके मेंबर नेशंस हैं। bangladesh एक ओरिजिनल मेंबर, china ने इसको ज्वाइन किया था 2001 में। India एक ओरिजिनल मेंबर है, India ने इसको ज्वाइन किया था 1975 में। रिपब्लिक ऑफ कोरिया मतलब कि साउथ कोरिया इसका पार्ट है सिंस 1975। फिर उसके अलावा लाओ पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक मतलब कि लाओस, फिर श्रीलंका और मंगोलिया ने रिसेंटली इंटरेस्ट दिखाया है यहाँ पर मेंबरशिप का, मगर इनकी मेंबरशिप अभी एक्सेप्ट होनी बाकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सी कंट्रीज इंक्लूडिंग India और इवन साउथ कोरिया इसका पार्ट है। सो जिस तरीके से APTA के अंडर china ने ज़्यादा एक्सेस दिया है bangladesh को अपनी इकोनॉमी का, सिमिलरली India भी करता आया है in the past. For example ये आपके सामने आर्टिकल है फ्रॉम 2018। यहाँ पे लिखा है कि India ने china और बाकी जो APTA countries हैं जिसमें bangladesh, साउथ कोरिया, लाओस सब आती हैं, सबको India ने कम टैरिफ पे अपनी मार्केट का एक्सेस दिया था फॉर अराउंड 3142 आइटम्स। तो इससे मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि china ने यहाँ पर जो किया है ये कोई यूनिक मूव नहीं है और इस मूव को लेकर, इस पर्टिकुलर मूव को लेकर India को ज़्यादा चिंता करनी नहीं चाहिए। इसका मतलब ये भी नहीं है कि bangladesh पर जो china का इन्फ्लुएंस इन the future आ सकता है उसको लेकर भी हमें चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि देखो bangladesh को आज के समय china बहुत से वादे कर चुका है। china ने यह कहा है कि बिलियंस का लोन वो देने को तैयार है टू bangladesh. रिसेंटली जब शेख हसीना 2019 में china गई थी फॉर अ स्टेट विजिट, उस वक्त china ने यह कहा था कि bangladesh के पावर सेक्टर को ये फाइनेंस करने के लिए 1.7 बिलियन डॉलर्स का लोन प्रोवाइड करेंगे और ये अमाउंट तो काफ़ी छोटा है 2016 में bangladesh और china ने अपने रिलेशनशिप को अपग्रेड कर दिया था टू स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, और उसके बाद bangladesh ने china का belt and road initiative join कर लिया और उसके अंडर China ऑलरेडी 21.5 बिलियन डॉलर्स की डील साइन कर चुका है with Bangladesh for various infrastructure projects और पावर प्रोजेक्ट्स। और आगे china ये भी कह रहा है कि अगर bangladesh चाहता है तो हम इनको लोन वर्थ 38 बिलियन डॉलर्स तक देने को तैयार हैं। फॉर्चुनेटली फॉर bangladesh उनकी लीडरशिप काफ़ी वाइज है, उन्होंने इन एग्रीमेंट्स को कैश इन किया नहीं है। आप अगर ओवरऑल देखोगे तो यहाँ पर bangladesh ने एग्रीमेंट्स तो बहुत सारे साइन किए हैं, मगर उन एग्रीमेंट्स का यूज़ करके चाइनीज़ कंपनी से लोन लिया है अराउंड 1 to 2 billion dollars का, जो काफ़ी हद तक कंट्रोल में है। सो इवन दो आप अगर बिल्कुल डेटा को देखें from a bird's eye view, दूर से आप अगर देखो तो ये नज़र आ सकता है कि शायद bangladesh भी डेट ट्रैप में फंस चुका है टू china, मगर इन रियलिटी bangladesh ने बहुत स्मार्टली प्ले किया है china के ऑफर को और इनके बहुत सारे जो एग्रीमेंट्स हैं वो अभी के लिए स्टैंड बाय पे रखे हैं। सो India के लिए यहाँ पर कंसर्न ये है कि इन the future अगर bangladesh इन एग्रीमेंट्स को कैश इन करता है और लोन लेता है फ्रॉम china, फिर आप देखेंगे कि bangladesh नेपाल की तरह एंटी India और प्रो china स्टेटमेंट्स देना स्टार्ट कर देगा। हालांकि वो अभी भी काफ़ी दूर नज़र आता है। सो India को ऐसे टाइम में क्या करना चाहिए? देखो, बेस्ट यहाँ पर रास्ता ये है, bangladesh में कॉन्स्टेंटली गुडविल बनाकर रखो, हमेशा कोई ना कोई वहाँ पर प्रोजेक्ट इनाग्रेट करो, उनके लिए नए लोन्स प्रोवाइड करो, उनको ज़्यादा एक्सेस दो टू the Indian market. ये मेरा मानना है कि जिस तरीके से china ने APTA के अंडर bangladesh को ज़्यादा एक्सेस दिया है टू their market, India को भी सेम काम करना चाहिए। हम भी बहुत सारा ट्रेड सरप्लस एंजॉय करते हैं विद bangladesh. ऐसे टाइम में जब कोविड-19 फैल चुका है और bangladesh के जो रेमिटेंसेज आते थे फ्रॉम गल्फ कंट्रीज, ये 7% से लेकर 10% कम हो चुके हैं। सो bangladesh की इकोनॉमी को हेल्प चाहिए, तो ऐसे टाइम में अगर India भी china की तरह स्टेप उठाएगा so it will be appreciated in Bangladesh और इसी तरीके से गुडविल बनाई जाती है। So I think most probably India भी इन the future Bangladesh को एक्सेस देगा to the Indian economy. So अभी के लिए ये वीडियो समाप्त करते हैं। Thanks for listening and as always God bless you all.